Hello, how are you doing? Welcome to hinglisher. तो आज हम बात करने वाले हैं Past Tense की। Past Tense को हम कैसे इंग्लिश में बनाते हैं, हिंदी सेंटेंसेस को हम कैसे, भूतकाल के जो सेंटेंसेस होते हैं उनको हम कैसे इंग्लिश में बदलते हैं और कैसे इंग्लिश के जो सेंटेंसेस हैं पास्ट के उनको कैसे हिंदी में बदलते हैं। तो ये मेरी आज की वीडियो इसी बारे में है। मैं आपको शॉर्ट जो ट्रिक्स हैं, फॉर्मूली हैं, वो सब बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको एक क्विक रिव्यू दे देता हूं कि जो हमने पहले अपनी वीडियो बनाई है वो Present Tense पर है। उसमें मैंने बताया आपको कि टेन्स जो हैं वो तीन तरह के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। उसके बाद हर टेन्स के चार टाइप होते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Past Tense की। तो Past Indefinite, Past Continuous, Past Perfect और Past Perfect Continuous. तो ये है पास्ट के चारों टाइप। शुरू करते हैं Past Indefinite Tense से। पास्ट का मतलब है गुजर गया, यानी कि भूतकाल। तो ये तो आप अपने माइंड में बात सेट कर ही लीजिए कि सेंटेंस जो है वो भूतकाल का होगा। पहचान इसकी थोड़ी ट्रिकी होती है, लेकिन जो मैं बात बताऊंगा उसको समझने के बाद आप कभी भी उसमें कोई गलती नहीं करेंगे। हिंदी वाक्यों के अंत में वर्ब में यानी क्रिया में आ, ई, ए आता है, साथ ही था जुड़ा भी हो सकता है और नहीं भी। जैसे आया, गया, सोचा, लिखी, बताई, उठे, या फिर आया था, गया था, सोचा था, लिखी थी, बताई थी, उठे थे। तो इनसे हमें जो Past Indefinite है इससे हमें पता लगता है कि जो कार्य है वो भूतकाल में हुआ और कम से कम एक बार जरूर हुआ। जैसे कि हम कहेंगे कि राम ने श्याम को दस हजार रुपये उधार दिए, चाहे सेंटेंस ऐसे कहो, चाहे राम ने श्याम को दस हजार रुपये उधार दिए थे, चाहे ऐसे कहो, दोनों ही कंडीशन में Past Indefinite माना जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि हर टेन्स में हमें अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव के रूल समझने होते हैं। तो अफर्मेटिव का रूल क्या है? अफर्मेटिव सेंटेंसेस वो होते हैं जिनमें ना तो कुछ सवाल पूछा जा रहा हो और ना ही नहीं का यूज हुआ हो। तो अफर्मेटिव का एग्जाम्पल है Past Indefinite का, समीर ने कहानी लिखी या लिखी थी। फॉर्मूला सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इससे ज्यादा सिंपल रूल कुछ हो ही नहीं सकता। तो इसकी इंग्लिश हुई Sameer wrote a story. Negative sentences वाक्य में नहीं जुड़ जाएगा, पहचान एज इट इज रहेगी। जैसे समीर ने कहानी नहीं लिखी या समीर ने कहानी नहीं लिखी थी।
Formula subject plus did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जी हाँ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ना कि सेकंड फॉर्म। ये बात यहां पे ध्यान देने वाली बात है। Past tense की जब हम स्टडी कर रहे हैं, इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आपको कोई अलग से स्पेशल रूल नहीं पढ़ना होता है, तो सबकी साथ did not ही आएगा। ये नहीं सिंगुलर और प्लूरल वाला जो अलग से हमें रूल याद करना होता था वो नहीं। Past Indefinite के इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। इंटेरोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक। इंटेरोगेशन एक जनरल वर्ड भी होता है, जैसे कि कहते हैं पुलिस पूछताछ कर रही है, तो पूछताछ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इंटेरोगेशन। तो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस जैसे कि आप जानते हैं दो टाइप के होते हैं, क्लोज्ड यानी क्या से शुरू होने वाले, और ओपन जिनके बीच में प्रश्नवाचक शब्द आता है। पहचान जूं की तू रहेगी जो हमने शुरू में पढ़ी थी, बस इतना होगा कि इसमें कुछ सवाल पूछा जाएगा और वो सवाल क्या से शुरू होगा। एग्जाम्पल, क्या समीर ने कहानी लिखी थी, क्या बच्चों ने कहानी लिखी, तो ये एग्जाम्पल है। फॉर्मूला शुरू में ऑक्सिलियरी वर्ब यानी डिड का यूज होगा, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। इसमें अगर नहीं भी आ रहा है सेंटेंस में तो सब्जेक्ट के बाद हम नॉट लगाएंगे। तो इसको इंग्लिश में कहेंगे, क्या समीर ने कहानी लिखी, did Sameer write a story. क्या बच्चों ने कहानी लिखी, did the children write a story. Interrogative sentences का दूसरा टाइप जिसमें प्रश्नवाचक शब्द बीच में आता है, इन्हें ओपन बोलते हैं। एक सवाल मैं आपसे बाद में करूंगा कि ओपन और क्लोज्ड का क्या मतलब है, फिलहाल फोकस करते हैं हम टेन्स पर ही। तो एग्जाम्पल है, समीर ने कहानी क्यों लिखी, formula question word plus did plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर स्पेशल रूल आपको याद करना है तो आप ये याद कीजिए कि अगर सेंटेंस में नहीं आएगा तो सब्जेक्ट के बाद नॉट आ जाएगा। समीर ने कहानी क्यों लिखी, why did Sameer write a story. बच्चों ने कहानी क्यों लिखी, why did the children write a story. Past continuous tense, पहचान बहुत आसान है, वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे शब्द आते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि इसके रूल्स आप Present Continuous tense के साथ भी समझ सकते हैं, क्योंकि रूल्स लगभग सेम है। एग्जाम्पल मैं आपको पहले बता देता हूं, समीर एक कहानी लिख रहा था। नेगेटिव का एग्जाम्पल हो सकता है समीर एक कहानी नहीं लिख रहा था। क्लोज्ड का हो सकता है क्या समीर एक कहानी लिख रहा था। ओपन, समीर एक कहानी क्यों लिख रहा था। तो आपने देखा। अब मैं आपको इसके रूल्स बताता हूं। सिंपल रूल है, एक ही स्लाइड में आपके सारे याद हो जाएंगे। रूल ये है इसका कि आपको इसमें करना है कि जो इसके अफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं उसमें ये है कि सब्जेक्ट प्लस वाज या वर प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट।
अगर नेगेटिव है तो सब्जेक्ट प्लस वाज या वर प्लस not plus verb की आईएनजी फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर क्लोज्ड इंटेरोगेटिव है, यानी क्या से शुरू होने वाला सवाल वाला सेंटेंस है, क्या समीर एक कहानी लिख रहा था, तो उसमें वाज या वर स्टार्ट में आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। अगर ओपन टाइप है, यानी प्रश्नवाचक शब्द बीच में आ रहा है, तो पहले क्वेश्चन वर्ड की इंग्लिश बनाएंगे, फिर वाज वर की, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। इसमें एक स्पेशल रूल आपको ये याद करना है कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आपको यूज करना है वाज, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है या यू है तो यूज होगा वर। बस इसमें स्पेशल रूल यही है। अब इसको आप इस इन रूल्स की मदद से आप इनके सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे समीर एक कहानी लिख रहा था अफर्मेटिव में, Sameer was writing a story. Negative में समीर एक कहानी नहीं लिख रहा था, Sameer was not writing a story. Closed interrogative यानी क्या से शुरू होने वाले, क्या समीर एक कहानी लिख रहा था, was Sameer writing a story. और ओपन इंटेरोगेटिव यानी कि जिनके बीच में प्रश्नवाचक शब्द आता है, समीर एक कहानी क्यों लिख रहा था, why was Sameer writing a story. तो ये बहुत आसान है, इसमें ज़्यादा आपको दिक्कत डिफिकल्टी नहीं आएगी। Past Perfect टेन्स, वाक्यों के अंत में चुका था, चुकी थी, चुके थे आता है। ये एक बहुत पुरानी पहचान हो गई है। आज के टाइम में हम हिंदी जब बोलते हैं तो चुका था, चुकी थी कि का जो इस्तेमाल है वो बहुत कम करते हैं। उनकी जगह हम बोलते हैं दिया था, लिया था, आए थे। तो जैसे कि समीर एक कहानी लिख चुका था को हम बेसिकली ऐसे बोलते हैं, समीर ने एक कहानी लिख ली थी। समझ गए आप? तो ये है Past Perfect टेन्स की पहचान। चुका था, चुकी थी, चुके थे भी आ सकते हैं, और लिया था, ली थी, दिया था, यानी Past Indefinite टेन्स के सेंटेंस के बाद जो है इसमें जो Past Indefinite टेन्स में आपने अब तक पढ़ा उसमें आपने देखा कि समीर ने कहानी लिखी, समीर एक कहानी लिख चुका था, समीर ने कहानी लिख ली थी। तो Past Indefinite से जो पुराना पास्ट टाइम था उसमें Past Perfect आता है। तो इसकी पहचान को थोड़ा आप ध्यान से समझिए। अफर्मेटिव सेंटेंसेस पहचान तो आपने समझ ली है। अब हम चलते हैं फॉर्मूले की तरफ। Subject plus had plus verb की third form plus object. Sameer एक कहानी लिख चुका था या समीर ने कहानी लिखी थी, Sameer had written a story. Very easy, कोई स्पेशल रूल नहीं, कोई सिंगुलर प्लूरल का कोई चक्कर इसमें नहीं है। अब Past Perfect के नेगेटिव सेंटेंसेस। समीर एक कहानी नहीं लिख चुका था या समीर ने एक कहानी नहीं लिखी थी।
Formula subject plus had plus not plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो समीर एक कहानी नहीं लिख चुका था, Sameer had not written a story. बच्चे कहानी नहीं लिख चुके थे, the children had not written a story. Interrogative यानी सवाल, क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस। क्लोज्ड इंटेरोगेटिव जो क्या से शुरू होते हैं। क्या समीर एक कहानी लिख चुका था, क्या समीर ने कहानी लिख ली थी। शुरू में आएगा आपका हेड, फिर सब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। तो क्या समीर एक कहानी लिख चुका था, had Sameer written a story. क्या बच्चे कहानी लिख चुके थे, had the children written a story. अगर सेंटेंस में नहीं आएगा तो सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे, है ना। वेरी इजी, कोई सिंगुलर प्लूरल का चक्कर नहीं है, कोई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म का चक्कर नहीं है, सब जगह वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। Past perfect is very easy. Interrogative का दूसरा टाइप यानी जिसमें ओपन इंटेरोगेटिव, सवाल यानी क्वेश्चन वर्ड जो है वो बीच में आता है। समीर एक कहानी क्यों लिख चुका था, समीर ने कहानी क्यों लिख ली थी। Formula question word plus had plus subject plus verb की third form plus object. Special rule, अगर सेंटेंस में नहीं भी आएगा तो सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे। तो समीर एक कहानी क्यों लिख चुका था, why had Sameer written a story. बच्चे कहानी क्यों लिख चुके थे, why had the children written a story. Past perfect continuous tense, वाक्यों के अंत में ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे शब्द आता है और समय का उल्लेख होता है। एग्जाम्पल सुनिए, समीर दो हफ्ते से एक कहानी लिखता रहा था। तो ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे शब्द आता है और समय का उल्लेख जरूर होगा कि इतनी देर से ये काम हो रहा था या इस टाइम से ये काम हो रहा था। अब आप इसमें एक बात को नोट कीजिए, हम जब अपने डेली लाइफ में सेंटेंसेस यूज करते हैं कभी ऐसे नहीं बोलेंगे समीर दो हफ्ते से कहानी लिखता रहा था। ज्यादातर हम ऐसे बोल देते हैं समीर दो हफ्ते से कहानी लिख रहा था। तो इसको भी आप Past Perfect Continuous ही समझें। तो Past Continuous और Past Perfect Continuous में अगर पहचान करनी है तो आपको मेनली टाइम देखना होगा। Past Continuous में टाइम का जिक्र नहीं होता है और Past Perfect Continuous में टाइम का मेंशन जरूर होता है। अफर्मेटिव सेंटेंसेस, समीर दो हफ्ते से कहानी लिखता रहा था। Formula subject plus had plus been plus verb की ING form plus object plus since या फोर प्लस टाइम। सिंस फोर का रूल मैं लास्ट में एक्सप्लेन करूंगा, तो आप बताइए इसकी इंग्लिश। समीर दो हफ्ते से कहानी लिखता रहा था, Sameer had been writing a story for two weeks. बच्चे दो हफ्ते से कहानी लिखते रहे थे, the children had been writing a story for two weeks. Very easy, no problem. Negative sentences यानी नकारात्मक वाक्य जिनके बीच में नहीं आता है। समीर दो हफ्ते से कहानी नहीं लिखता रहा था, इसको ऐसे भी बोला जाए तो भी इंग्लिश सेम बनेगी, समीर दो हफ्ते से कहानी नहीं लिख रहा था।
Formula subject plus had plus not plus been plus verb की ING form plus object plus since या फॉर प्लस टाइम। तो इंग्लिश, समीर दो हफ़्ते से कहानी नहीं लिखता रहा था। Sameer had not been writing a story for two weeks. बच्चे दो हफ़्ते से कहानी नहीं लिखते रहे थे। The children had not been writing a story for two weeks. Very easy. Past perfect continuous के इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस यानी क्लोज्ड और ओपन। क्लोज्ड क्या से शुरू होने वाले? एग्जाम्पल सुनिए, क्या समीर दो हफ़्ते से कहानी लिखता रहा था? Had Sameer been writing a story for two weeks. तो इसमें कौन सा फॉर्मूला लगा है, क्या आप इसको पॉइंट आउट कर सकते हैं, स्पॉट कर सकते हैं? फॉर्मूला है had plus subject plus been plus verb की ING form plus object plus since या फॉर प्लस टाइम। तो इसका कोई स्पेशल रूल है? बिल्कुल है। इसका स्पेशल रूल ये है कि अगर वाक्य में नहीं शब्द भी है तो सब्जेक्ट के बाद आपको नॉट लगाना है। ये इसका स्पेशल रूल मान के आप याद कर लीजिए इसका। तो क्या समीर दो हफ़्ते से कहानी लिखता रहा था? Had Sameer been writing a story for two weeks. क्या बच्चे दो हफ़्ते से कहानी लिखते रहे थे? Had the children been writing a story for two weeks. आइए अब चलते हैं ओपन इंटेरोगेटिव्स की तरफ़। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस का दूसरा टाइप यानी ओपन इंटेरोगेटिव, प्रश्नवाचक शब्द बीच में आता है। समीर दो हफ़्ते से कहानी क्यों लिखता रहा था? बच्चे दो हफ़्ते से कहानी क्यों लिखते रहे थे? फॉर्मूला है question word plus had plus subject plus been plus verb की ING form plus object plus since या फॉर प्लस टाइम। तो इंग्लिश बनेगी why had Sameer been writing a story for two weeks. Sameer दो हफ़्ते से कहानी क्यों लिखता रहा था? बच्चे दो हफ़्ते से कहानी क्यों लिखते रहे थे? Why had the children been writing a story for two weeks. तो अब मैं आपको सिंस और फोर के डिफरेंस की तरफ़ ले चलता हूँ। उससे पहले एक बात बता दूँ जो मैंने बीच में पूछी थी आपसे कि ओपन और क्लोज इंटेरोगेटिव का क्या मतलब होता है। क्लोज इंटेरोगेटिव का मतलब होता है वो प्रश्नवाचक सेंटेंसेस जो क्या से शुरू होती हैं। इनको क्लोज इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनका जवाब आपको सिर्फ़ हाँ या ना में देना है। तो चूँकि इनमें आपको कोई अलग से एक्सप्लेनेशन नहीं देनी होती है, इनका जवाब हाँ या ना में निकलता है, तो इसलिए हम इनको क्लोज्ड बोलते हैं कि या तो यस या नो। ओपन इंटेरोगेटिव जिनमें प्रश्नवाचक शब्द बीच में आता है और उनको हम ओपन इसलिए बोलते हैं जब हम किसी से क्यों, कहां, कब, कैसे का सवाल पूछते हैं तो वो आप एक वर्ड में जवाब नहीं दे पाते हैं, बल्कि आपको ओपन यानी कि उसको एक्सप्लेन करना होता है, तो इसलिए हम इनको ओपन इंटेरोगेटिव्स बोलते हैं। सिंस और फोर का डिफरेंस स्टूडेंट्स के लिए सबसे ट्रिकी क्वेश्चंस में से एक बात कि क्या फर्क होता है। तो बहुत आसान है, पता नहीं क्यों स्टूडेंट्स को ये बात अच्छे से नहीं समझाई जाती है उनकी क्लासेस में। सिंस का मतलब होता है से, इतने टाइम से, यानी कि आपको एक पॉइंट बताया जाएगा, जैसे कि आप सोच लो अपने माइंड में कि एक लकीर खींची हुई है, एक लाइन खींची हुई है कि इतने इस पॉइंट पे टाइम चलना शुरू हुआ, जैसे कि दो बजे से, तीन बजे से, चार बजे से, सुबह से, शाम से, संडे से, जनवरी से, 2020 से, ये सब क्या है? ये टाइम के पॉइंट्स हैं। जो टाइम का ग्राफ है उस पर ये पॉइंट्स हैं। फोर को भी हम हिंदी में से या के लिए से ही बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश बनाते टाइम जो है, जब हम इसकी इंग्लिश बनाते हैं तो कैसे डिफरेंस करते हैं कि ये पॉइंट नहीं है, बल्कि ये दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस है, यानी समय की अवधि है। जैसे दो दिन, दो दिन कोई निश्चित पॉइंट नहीं है, बल्कि दो दिनों के बीच का समय है। पांच साल, पांच सालों के बीच का समय है। दो घंटे, दो घंटे के बीच का समय है, यानी ये समय की अवधि के लिए इस्तेमाल होता है। गाइज ये थी मेरी Past tense पर वीडियो आपके लिए। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, आपके फीडबैक का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। साथ ही अगर आपको किसी भी सेंटेंस में कोई प्रॉब्लम आ रही होती है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मुझसे पूछ सकते हैं। खासतौर से ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे जरूर पूछिए। तो इसके बाद मेरी नेक्स्ट वीडियो जो है वो Future Tense पर आने वाली है, और उसके बाद जो एक वीडियो आएगी वो आएगी मेरी जो एक क्विक व्यू होगा हमारा सारे टेंसेस का। ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं लाता रहूंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशंस हमारी वीडियोस के मिलते रहें। तो गाइज फिर मिलते हैं जल्दी ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।